Hello friends, welcome to study news. Mansar aadrabhumi के विकास और कायाकल्प के लिए हमारे देश के पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी ने मानसेर वेटलैंड के विकास के लिए मानसेर विकास योजना की समीक्षा की है। इस योजना का उद्देश्य टूरिज्म सेक्टर को बढ़ाना है और जम्मू क्षेत्र के सामाजिक आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है। तो जानेंगे यहाँ पे मानसेर वेटलैंड के बारे में और रामसर कन्वेंशन वेटलैंड के बारे में। सो लेट्स स्टार्ट. तो चलिए मैप में भी देख लेते हैं। यह है हमारा भारत और यहाँ से ये जम्मू, ये है जम्मू और जम्मू के पास ये है मानसर वेटलैंड, ये manser lake है, इसे ही मानसर वेटलैंड कहते हैं। तो पहले जानते हैं रामसर कन्वेंशन के बारे में। तो रामसर कन्वेंशन ऑन वेटलैंड को 1971 में 2 फरवरी को Iran में किया गया था। इसी दिन यानी 2 फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस यानी वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है। और 2020 के वर्ल्ड वेटलैंड डे का थीम था wetlands एंड Biodiversity. ये कन्वेंशन वेटलैंड भूमि के लिए या आर्द्र भूमि के विकास के लिए और वहाँ पर होने वाले टूरिज्म सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए किया गया था। हाल ही में पर्यावरण, वानिकी एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने घोषणा की थी कि रामसर सम्मेलन में भारत के 10 आर्द्र भूमि को अंतर्राष्ट्रीय महत्व के स्थलों के रूप में घोषित किया गया था, जिससे देश में रामसर साइटों की कुल संख्या 37 हो गई है। इस मैप में आप देख सकते हैं ये सभी रामसर साइट्स हैं, जिसमें वुलर लेक, होकेरा वेटलैंड, उत्तर प्रदेश में अपर गंगा रिवर, राजस्थान में सांभर लेक, मध्य प्रदेश में यहाँ पर आप देख सकते हैं भोज वेटलैंड और पूर्वी भारत में भी कई wetlands हैं। अब बात करते हैं 10 नई आर्द्र भूमियाँ जो जोड़ी गई हैं रामसर साइट्स में। वे हैं Maharashtra में Nandur Madhameshwar, पंजाब में Keshopur-Miani, ब्यास संरक्षण रिजर्व्स और नंगल, उत्तर प्रदेश में Nawabganj, Parvati Agra, Saman, Samaspur और सरसाई नवार है। रामसर सम्मेलन के अंतर्गत वेटलैंड की परिभाषा दी गई है, जिसके अनुसार वेटलैंड क्षेत्र इसे कहते हैं जो या तो दलदल हो, बाढ़ प्रवण क्षेत्र हो, नदियां हो या झीलें हों, सदाबहार वन हो, समुद्री क्षेत्र हो या प्रवाल भित्तियां हों, और या तो ह्यूमन मेड वेटलैंड हो जैसे पॉन्ड या जलाशय।
अगर भारत में आर्द्र भूमि की बात करें तो भारत में सात लाख से अधिक आर्द्र भूमियाँ हैं और उनके संरक्षण के लिए नियम भी बनाए गए हैं। और भारत के कानून के तहत अभी तक एक भी आर्द्र भूमि को अधिसूचित नहीं किया गया है। आर्द्र भूमियों को आर्द्र भूमि संरक्षण एवं प्रबंधन नियम 2017 के अंतर्गत विनियमित किया गया है और केंद्रीय आर्द्र भूमि विनियामक प्राधिकरण के लिए प्रदान किए गए नियमों का 2010 का संस्करण है। इसके बाद 2017 के नियमों ने इसे राज्य स्तरीय निकायों के साथ प्रतिस्थापित किया है और एक राष्ट्रीय आर्द्र भूमि समिति का गठन किया है, जो केंद्र के साथ एक सलाहकार की भूमिका में काम करती है। नए नियमों ने आर्द्र भूमि की परिभाषा से कुछ वस्तुओं को हटा दिया है, जिसमें बैकवाटर, लैगून, क्रीक और सहायक नदियाँ शामिल हैं। 2010 के नियमों में राज्यों को संक्षिप्त दस्तावेजों की पहचान करने और उन्हें तैयार करने की आवश्यकता है। उन्हें केंद्रीय पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के पास जमा करना आवश्यक है। भारत में आर्द्र भूमि लगभग एक दशमलव छः करोड़ हेक्टेयर या भारत के क्षेत्रफल का साढ़े चार प्रतिशत है। अगर रामसर साइट्स के चयन की बात की जाए तो रामसर सम्मेलन के अनुच्छेद 2.2 में लिखा है, आर्द्र भूमि को पारिस्थितिकी, वनस्पति विज्ञान, प्राणी विज्ञान, लिमोनोलॉजी या जल विज्ञान के संदर्भ में उनके अंतर्राष्ट्रीय महत्व के आधार पर सूची के लिए चुना जाएगा। वर्तमान में दुनिया भर में 2300 से अधिक रामसर साइटें हैं और यूनाइटेड किंगडम में सबसे अधिक रामसर साइटें हैं। तो ये थी जानकारी रामसर साइट्स के बारे में। So thanks for watching this video.